Hey learners, welcome to stock dictionary. तो आज के वीडियो में हम कवर करेंगे bullish engulfing pattern, bearish engulfing pattern, morning star, evening star, shooting star और hanging man pattern को। तो हमारा पहला पैटर्न है bullish engulfing. Bullish engulfing pattern chart पे कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। ये दो कैंडल से मिलकर बनता है। First candle red colour की कैंडल होती है और second candle green colour की कैंडल होती है। bullish engulfing का मतलब जो bullish green candle है वो प्रीवियस डे के red candle को पूरा इनगल्फ कर ले, मतलब कवर कर ले। तो अगर ये पैटर्न downtrend के दौरान चार्ट के बॉटम में बनती है तो नेक्स्ट डे अगर कोई कैंडल इस green candle के हाई को तोड़ दे तो आप यहाँ बाई कर सकते हो। तो नेक्स्ट है bearish engulfing pattern. ये bullish engulfing pattern के ठीक अपोजिट है। तो bearish engulfing pattern आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार दिखाई देगा। इसमें first candle एक छोटी green candle होती है और नेक्स्ट कैंडल एक red candle होती है जो प्रीवियस green candle को पूरा कवर कर लेती है। तो अगर मार्केट uptrend में है और उस समय अगर टॉप पर इस प्रकार का पैटर्न बनता है तो नेक्स्ट डे अगर कोई red candle इस कैंडल का लो तोड़ दे तो आप वहां सेल कर सकते हो। नेक्स्ट है Morning Star. ये एक इंपॉर्टेंट candlestick pattern है। चार्ट में आपको Morning Star कुछ इस प्रकार दिखाई देगा। ये तीन कैंडल से मिलकर बनता है। फर्स्ट डे एक बड़ी red candle बनती है, फिर नेक्स्ट डे जो कैंडल बनती है वो एक indecision candle होती है, मतलब उस दिन मार्केट ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होता, मार्केट अपने ओपनिंग प्राइस के आसपास ही क्लोज होती है। फिर जो नेक्स्ट डे कैंडल बनती है वो एक bullish green candle होती है। तो अगर ऐसा पैटर्न downtrend के समय चार्ट के बॉटम में बनता है तो नेक्स्ट डे अगर कोई कैंडल इस green candle का हाई तोड़ दे तो आप बाई कर सकते हो। तो हमारा नेक्स्ट पैटर्न है evening star. Evening star morning star के जस्ट अपोजिट है। ये आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार दिखाई देगा। ये तीन कैंडल से मिलकर बनता है। First candle एक बिग green candle होती है, second candle एक indecision candle होती है, third candle एक bearish red candle होती है। तो अगर आपको चार्ट पे ऐसा पैटर्न uptrend के समय चार्ट के टॉप पर दिखे तो नेक्स्ट डे अगर कोई कैंडल इस red candle का लो ब्रेक कर दे तो आप वहां सेल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है shooting star candle. Shooting star inverted hammer की तरह ही दिखता है, बस फर्क इतना है इन्वर्टेड हैमर downtrend के वक्त चार्ट के बॉटम में बनता है और shooting star uptrend के समय चार्ट के टॉप पर बनता है। तो अगर ऐसा कोई पैटर्न uptrend के समय चार्ट के टॉप पर बने तो नेक्स्ट डे अगर कोई कैंडल इस कैंडल का लो तोड़ दे तो आप यहाँ सेल कर सकते हो। Shooting star दो कलर की हो सकती है, रेड और ग्रीन, पर shooting star red colour की हो तो ये एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल माना जाता है। तो इस वीडियो का लास्ट पैटर्न है hanging man. Hanging man chart में कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। ये दिखने में बिल्कुल हैमर कैंडल की तरह है, बस फर्क इतना है हैमर downtrend के समय चार्ट के बॉटम में बनता है और hanging man uptrend के समय चार्ट के टॉप पर बनता है। तो आपको uptrend के समय चार्ट पे ऐसा कोई पैटर्न दिखे तो नेक्स्ट डे अगर कोई red candle इसके लो को तोड़ दे तो आप वहां सेल कर सकते हैं। Hanging man दो कलर की हो सकती है, रेड या ग्रीन, पर अगर रेड हो तो ये एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल माना जाता है। तो होपफुली गाइस आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी।
अगर आपको हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck for your stock journey.